दर्वमान सरक्षन के नियम की पुष्टी के लिए आईए हमें प्रयूक करते हैं इसके लिए हमें जिन चीजों क्या शक्ता होगी वह काज के एक शीशी गर्म दूद, नीबू, सिरिंज और दर्वमान मापने की मशीन इसके लिए सर्वप्रथम हम इस गर्म दूद को काज की शीशी में डालेंगे इसे इस प्रकार डालकर रख देते हैं इसके पश्यात नीबू को रस को हमें सिरिंज में लेना होगा इस प्रकार हमने नीबू का रस सिरिंज में प्राप्त कर लिया है अब इसे शीशी में यूँ फसा कर इसका दर्वमान ग्याद कर लेते हैं हम दर्वमान मापने की मशीन में इस प्रकार रखते हैं और इसका दर्वमान मापन करते हैं इसका दर्वमान हमें 41.96 ग्राम प्राप्त हो रहा है द्रवमान मापन के पश्षाद हम इस नीबू के रस को दूद में मिला देते हैं इसे मिलाने से यहां पर रासाइनिक अभिक्रिया हो रही है जिसे समाने भाषा में हम दूद का फटना कहते हैं इसका द्रवमान मापन पुना करते हैं हमें इसका दर्मान पुना 41.96 ग्राम प्राप्त हो रहा है जो की रासाइनिक अभिक्रिया से पूर्व भी था इस प्रकार रासाइनिक अभिक्रिया के पूर्व भी दर्मान वही प्राप्त हुआ जो की रासाइनिक अभिक्रिया के उपरान प्राप्त हुआ जिससे दर्मान के सरक्षन के नियम की पुष्टी होती है